समझदार व्यक्ति जब संबंद निवानावंद कर दे तो समझ लेना उसके आत्म संबान को कही ना कही ठेश पहुची है हर इंसान की दो कहानिया होती है एक वो जो सब को सुनाता है दूसरी वो जिसे सब से छुपाता है कि रसकार और अपमान यदि बार बार अपनों से ही मिले तो सब्दों का विवाद उचित नहीं वहां से निकल जाना उचित है दोस्तों गलती भूल जाओ पर सबक हमेशा याद रखना जिन्दगी में हमेशा उनसे दूर रहना जो आप में वो कमी बताए जो आप में है ही नहीं गलतियां खराटे की तरह होती हैं दूसरे कड़े तो चुपते हैं खुद कड़े तो पता तक नहीं चलता क्रोध और आंधी दोनों एक समान है शान तो होने के बाद ही पता चलता है कि कितना नुकसान हुआ है भाग्य साली वो नहीं होते जिने सब कुछ अच्छा मिलता है बलकि वो होते हैं जिने जो मिलता है उसे अच्छा बना लेते हैं आख बंद कर लेने से समस्याय खत्म नहीं हो जाती खुली आखों से देखकर ही समाधान किया जाता है आपका खुश रहना ही आपका बुरा चाने वालों के लिए सबसे बड़ी सजा है अगर कोई आपके रास्ते में कड़ा खोदे तो परिसान मत होना यह वही लोग है जो आपको छलांग मारना सिखाएंगे तुमने खुद को कमजोर मान रखा है वरना जो तुम कर सकते हो वो कोई दूसरा नहीं कर सकता सब को खुश रखना मेढ़क को तराजु में तौरने जैसा है एक को रखो तो दूसरा खुद कर बाहर निकल जाता है तू हस तू मुझकुडा बस रोना कम कर दे अगर जिन्दा है तो जा जिन्दगी के नाग में दम कर दे लोग आपके बाड़े में अच्छा सुनने पर सक करते हैं लेकिन बुरा सुनने पर तुरंत यकीन कर लेते हैं आमदनी पड़्याप्त ना हो तो खर्चों पर नियंत्रन रखिए जानकाडी पड़्याप्त ना हो तो सब्दों पर नियंत्रन रखिए हारता वो है जो सिकायते बार बार करता है जीतता वो है जो कोशी से हजार बार करता है जिन्दगी में बस दो लोग ही औसफल होते हैं एक वो जो सोचते हैं पर करते नहीं दूसरे वो जो करते हैं पर सोचते नहीं आलाद गडीव हो तो चलेगा लेकिन सोच भिखारी नहीं होनी चाहिए किस बात पे अड़े हो वहीं से सुरुआत करो जहां पे तुम आज खड़े हो जिन्दगी जीने के दो दड़ीके हैं जो पसंद है उसे हासिल कर लो या जो हासिल है उसे पसंद कर लो सांती की तलास तो सभी करते हैं बस समस्या यह है कि सांती से तलास कोई नहीं करता भाध ये बदल जाता है अगर इरादे मजबूत हो वरना जीवन बीत जाता किस्मत को दोसदेने में पहले मैं होशियार था इसलिए दुनिया बदलने चला था आज मैं समझदार हूँ इसलिए खुद को बदल रहा हूँ मीठा सा होता है सफ़ड ये जिंदगी का बस करवाहट तो किसी से ज्यादा उम्मीद रखने से होती है जिंदगी में दो बातों की गिंती करना छोड़ दो खुद का दुख और दूसरों का सुख फिर जिंदगी आसान हो जाएगा वह क्या सफल होगा जो निर्भर हो गैरों पर मंजील तो उसे मिलती है जो चलता है अपने पैरों पर आपकी डिगडी सिर्फ एक कागज का टुकड़ा है आपकी असली सिक्षा तो आपके ब्यवहार से दिखती है रात भर गहडी नींद आना इतना भी आसान नहीं होता है उसके लिए दीनवर इमांदारी से जीना परता है रिष्टो को मजबूत बनाने के लिए एक दूसरे की कम्या नहीं गिनाई जाती बलकि उन्हें नजरंदाज किया जाता है स्वाद छोड़ दो तो सरीर को लाव है विवाद छोड़ दो तो सम्मंदो को लाव है और अगर ब्यर्त की चिंता छोड़ दो तो पूड़ जीवन को लाव है ना किसी के अभाव में जीओ ना किसी के प्रभाव में जीओ ये जिन्दगी है आपकी बस अपने मस्थ सौभाव में जीओ अपसब्द एक ऐसी चिंगाडी है जो कान में नहीं सीधे मन में आग लगाती है जो है जितना है उसी में खुश रहना सीको क्योंकि जरूरत से ज़्यादा रोशनी भी इंसान को अंधा बना देती है सबक जिन्दगी ने सिखाया है मुझे मेरे अपनों ने ही रुलाया है मुझे ये रिष्टे भी अजीव होते हैं बिना विश्वास के सुरू नहीं होते और बिना धोखे के खत्म भी नहीं होते बड़े बुजूर्ग कहते हैं गरीब व्यक्ति की हाय और दोगले व्यक्ति की राय कभी नहीं लेनी चाहिए